आज से ट्राफिक के नए नियम लागू हो गए हैं, अगर अब ट्राफिक का उलंगन किया या नियमों को उलंगन किया तो जादा जुर्माना देना पड़ेगा, इस चीज को समझने के लिए अच्छे से मेरे साथ मौझूद है, मैं सर से जानूगी, सरा मुझे बताईए जो आज से नए नियम लागू हुए हैं, इनके बारे में थोड़ा समझाईए, देखिए, जो आज पर गौर्मेंट नोटिफिकेशन, इसमें जो फाइन के चार्जिज कुछ बढ़ाए गए हैं, और अभी हम जो आज से जो चलान कर रहे हैं, सारे चलान कोट के कर रहे हैं, कुछ लोगों को अभी अवेर्ड नहीं है, जिनको जो अवेर्ड नहीं हैं, उनको अवेर करने की कोशिच करेंगे और बाकी जो वाइलेटर से हैं, उनका हम चलान कर रहे हैं, तो आज मितलब लोगों को छूट दी जाएगी या आज से ही चलान आपने कडना शुरू कर दे है लेकिन हम आज कैस्ट चलान ने करें जो भी चलान कर रहें कोड का कर रहे है कि क्यों रोक है आपको पता नहीं है आज से नहीं हम लागू हो रहे हैं तो आपको हेलमेट पेन ध्यान देना है यहाँ मैम नोलिज में नहीं ता क्योंकि अब हम इस्टेडियम से निकलेता है आज तो गलती हो गया आगे से इसको रोकना है नियम फॉलो करना अभी जो लोग यातरयाज के नियम तोड रहे हैं उनको हम भाईक के द्वारा अपनी जो हमें टी सरकारी बाएक है उनसे पकड़ हो रहे हैं अभी कैस कोई चलाने हो रहा है इन लोगों को कहना है कि इन्हें पता नी था ये निया माने वाले हैं तो क्या मैं इसे ये मानूं कि आप लोगों ने ऐसे रूल्स के बारे में बताया नी था जंता को कि वो जागरोक हो या उन्हें रूल्स के बारे में पता हो या ह आपसे कोई चूक हुई है या इन लोगों से ही चूक हुई है। देखे ये सोशल मीडिया में निउस पेपर में कई दनों से आ रहा है। ये तो एक्सक्यूज है इन लोगों के क्या कह सकते हैं। नए ट्राफिक रूल्स को लेकर क्या क्याना है। एक्चुली रूल्स बहुत जरूरी है हर चीज के है। ट्राफिक हो या कोई भी चीज हो ट्राफिक का रूल्स कर हम फोलो करेंगे तो जादा वेटर है। हमारी सेफटी के लिए हमारी फैमली के लिए है। बहुत अच्छा हो रहा है। इवन देश को सुधाने के लिए बहुत अच्छा कदम है। ताकि कुछ लोग डर में ही सही पर सुध रहे है। आप फॉलो करते हो रेगुलर्ली ऐसे बात है। जी मैं। गरीबों के लिए तो जादा ही महंगे है। बात गरीब अमीर की निवात ही है न। इसे लोग सब फॉलो करेंगे डरेंगे रूल्स सोडने से। तो देखा आपने लोग भी इसको एक पॉजिटिव तरीके से ले रहे हैं। लोगों का मानना ये है कि इस तरीके से अगर रूल्स बनेंगे तो लोग इने अच्छे से फॉलो करेंगे और उलंगन कम होगा। मैं फराखान कैमरा परसन विवेक के साथ आर नाइन टीवी।